नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि FATF financial action task force, इसमें जो ग्रे लिस्ट और एक ब्लैक लिस्ट होती है, एक्चुअल में इनका मीनिंग क्या होता है और कोई देश इनके अंदर डाला जाता है तो उनके ऊपर इसका क्या-क्या प्रभाव पड़ता है, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि अभी हाल ही में क्या हुआ है कि अमे-, जो FATF है उसने पाकिस्तान को राहत दी है, कहा है कि जो तुम 2018 से ब्लैक लिस्ट के इसमें ग्रे लिस्ट के अंदर चल रहे हो, अब तुम्हें बाहर निकालने का टाइम आ गया है। खैर, इससे पाकिस्तान के ऊपर क्या प्रभाव पड़ा था कि वो 2018 से या इससे पहले भी 2015 के अंदर भी या उससे पहले भी ये जो ग्रे लिस्ट के अंदर रहा था, तो पाकिस्तान की क्या हालत हुई थी इस FATF की ग्रे लिस्ट में जाने से, उन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी क्या है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसकी फुल फॉर्म है FATF, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है। तो क्या हुआ, इन्होंने जर्मनी, जर्मनी के बर्लिन में तीन दिन का एक तरीके से इनका सेशन चल रहा है और इस सेशन के दौरान पाकिस्तान को एक बड़ी राहत इन्होंने दी है और कहा है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से हटाया जाएगा। FATF जो है वो आने वाले इसी टाइम यानी इसी साल के अक्टूबर में दोबारा से जो सत्र होगा उसके अंदर इसकी आधिकारिक यानी ऑफिशियली घोषणा कर सकता है। अभी ये बात बोली है कर सकता है, खैर इन्होंने अपना फैसला ले लिया है। अब बात करते हैं कि ग्रे लिस्ट में जाने से FATF, FATF की ग्रे लिस्ट में जाने से पाकिस्तान को क्या-क्या प्रभाव हुआ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम FATF के बारे में एक बार बातें कर लेते हैं। देखिए पाकिस्तान वैसे 2018 से, ये मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि लगातार ग्रे लिस्ट में चल रहा है। अब बात करते हैं FATF, ये क्या होता है, इसका थोड़ा बैकग्राउंड जान लेते हैं। देखिए FATF जो है एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। 1989 में Paris में जी सेवन के शिखर सम्मेलन के दौरान इसको स्थापित किया गया था। इसका स्टार्टिंग में जो काम था वो ये था कि जो एक तरीके से जो मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, जो ब्लैक मनी को व्हाइट किया जा रहा है पूरे इंटरनेशनल यानी ग्लोबल तौर पे, उसकी निगरानी करे। और फिर बाद में इसने अपने स्टैंडर्ड तय कर लिए। इसका काम हुआ कि ये अब उस चीज पर निगरानी करेगा कि कोई देश अपने यहाँ पर टेररिस्ट को फंडिंग कर रहा है, उनको फाइनेंशियली सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो इसका काम ये हो गया। अब इसके जो मैंडेट है या फिर इसके जो ऑब्जेक्टिव है उनके बारे में बात करते हैं। देखिए उन्नीस ग्यारह नौ ग्यारह जो हमला हुआ था उसके दौरान इन्होंने अक्टूबर 2001 में FATF ने आतंकवादी वित्त पोषण से निपटने के अपने प्रयासों को या फिर जो इन्होंने अपने जो स्टैंडर्ड बना रखे थे उसको और ज्यादा इन्होंने विस्तार कर लिया और कुछ चीजों को उनके अंदर इंक्लूड कर लिया। जैसे कि अब इन्होंने इंक्लूड किया कि कोई देश अपने पास जो पूर्ण रूप से मास डिस्ट्रक्शन को अपने पास रखे बैठा है या फिर नहीं रखे बैठा है, इन सब चीजों को ये देखेगा और ये देखेगा कि कोई देश अपने यहाँ पर जो टेररिज्म है उसको घटाने के लिए क्या-क्या वो प्रयत्न कर रहा है, तो इसके स्टैंडर्ड में वो भी आने लगा।
FATF ने एक तरीके से एक FATF रिकमेंडेशन या फिर कहूं FATF स्टैंडर्ड की स्थापना की, उसको डेवलप किया, जो बाकी के जो देशों के साथ मिलकर वैश्विक तौर पर एक तरीके से उनका साथ देगा। साथ इस चीज में देगा कि जो क्राइम हो रहा है, एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हो रहा है, ऑर्गेनाइज्ड करप्शन हो रहा है, ऑर्गेनाइज्ड टेररिज्म हो रहा है, उसको कैसे खत्म किया जाए। दुनिया भर में 200 से अधिक जो जुरिडिक्शन है, न्यायालय है, नौ क्षेत्रीय निकाय और FATF की सदस्यता के वैश्विक नेटवर्क के माध्यम से FATF सिफारिशों के लिए प्रतिबद्ध है। यानी कि 200 से अधिक जो जुरिडिक्शन होगी वो FATF से कनेक्टेड है। अब FATF का फायदा नुकसान सब चीजें आप लोगों को अभी बताऊंगा मैं। इसके गठन की बात करते हैं। देखिए FATF के वर्तमान में 37 जो है हम कह सकते हैं कि जुरिडिक्शंस इसके अंदर आते हैं। दो इसके अंदर रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें नंबर वन पे है हमारे सामने यूरोपियन कमीशन, नंबर टू पे आती है gulf corruption, gulf cooperation council आती है। और ये जो दोनों है वो अपने अपने हिस्सों में, अब, अब अगर आप इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन को देखें जो दुनिया के सबसे सबसे ज्यादा प्रमुख वित्त पोषक केंद्र केंद्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये भारत 2010 में FATF का सदस्य बना था और भारत इसके क्षेत्रीय साझेदारों जिसमें एशिया पैसिफिक ग्रुप और यूरेशियन ग्रुप का भी सदस्य है। इसका मुख्यालय जो है, इसका सचिवालय Paris के आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी कि organisation for economic cooperation and development मुख्यालय में स्थित है इसका। अब FATF की जो लिस्ट है, एक ग्रे लिस्ट आती है और एक इसकी ब्लैक ब्लैक लिस्ट आती है। ग्रे लिस्ट की बात करते हैं। जिन देशों को टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग का समर्थन करने के लिए एक तरीके से सुरक्षित स्थल माना जाता है, इसको जैसे कि एक हेवन नाम दे दिया जाता है इसको कि सेफ हेवन यानी स्वर्ग माना जाता है जहां पर, उन्हें FATF की ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाता है। और इस सूची में शामिल किया जाना जो देश है उसके लिए चेतावनी है कि भैया अपने काम से सुधर जाओ, जो तुम ये काम कर रहे हो वो मत करो, टेरर फंडिंग मत करो, वरना तुम्हें ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाएगा। और ब्लैक लिस्ट उन देशों को डाल दिया जाता है जो इनसे एक स्टेप आगे आ जाते हैं, जिसे कहा जाता है नॉन कोऑपरेटिव कंट्रीज या फिर टेरिटरीज, NCCTS कहा जाता है इनको। इस रूप में ये पहचाने जाते हैं और इनको ब्लैक लिस्ट में शामिल किया जाता है। ये देश क्या करते हैं, आतंकी फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग गतिविधियों का फुल ऑन सपोर्ट करते हैं। इस सूची में देश में शामिल करने अथवा हटाने के लिए FATF मतलब कि डिलीट करना, किसी को इंक्लूड करना, इसकी जो है वो नियमित रूप से संशोधित करता रहता है, यानी कि रिव्यू करता रहता है। वर्तमान में अगर बात करें तो ईरान और democratic people republic of Korea यानी कि नॉर्थ कोरिया, उसको इसमें इस लिस्ट में डाल रखा है इन्होंने। अब इसका सत्र यानी कि अधिवेशन या सेशन कब होता है? देखिए FATF की एक FATF plenary, plenary जो है वो FATF की निर्णय लेने वाली संस्था है, हर साल में इसके तीन सेशन आयोजन होते हैं। अब ग्रे लिस्ट क्या है और पाकिस्तान में इसमें शामिल करने होने के कारण, देखिए ग्रे लिस्ट के बारे में मैं जैसे आप लोगों को बता चुका हूँ, FATF जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग, आतंक का जो फाइनेंशियल सपोर्ट किया जाता है उसके खिलाफ उपायों पर अपनी प्रगति की जांच करने के लिए देश की निगरानी में रखते हैं कि भाई हाँ, जैसे पाकिस्तान को निगरानी में रखा गया है कि ये अपने यहाँ पर जो टेरर फंडिंग है या टेरर को फाइनेंशियल सपोर्ट किया जाता है टेररिज्म को, उसको रोकने के लिए वो क्या-क्या उपाय कर रही है। ग्रे ग्रे सूची को एक तरीके से हम कह सकते हैं कि बढ़ी हुई निगरानी सूची यानी इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट, इसके रूप में भी जाना जाता है। ग्रे लिस्ट में शामिल जो देश हैं, देखिए मार्च 2022 तक FATF की जो बढ़ी हुई निगरानी सूची है उस लिस्ट में 23 देश हैं जिनमें आधिकारिक तौर पर रणनीतिक कमियों वाले क्षेत्राधिकार, यानी जिन्होंने अपने यहाँ पर एक तरीके से कोई स्ट्रेटेजिक डिसीजन नहीं बना रखे हैं कि इन सब चीजों को कैसे वो टैकल करेंगे, उस रूप में भी इनको जाना जाता है। इसमें कौन कौन है? पाकिस्तान है, सीरिया है, तुर्की है, म्यांमार है, फिलीपींस है, दक्षिण सूडान है, युगांडा है, यमन है, इन सब चीज के अंदर आते हैं। लिस्ट से हटाना, देखिए ग्रे लिस्ट से बाहर निकलने के लिए किसी देश को जो FATF के द्वारा कुछ पॉइंट्स दिए जाते हैं, उन पॉइंट्स को अगर वो पूरा करते हैं तो डेफिनेटली उनको FATF से बाहर निकाल दिया जाता है, यानी उसकी जो FATF की जो ग्रे लिस्ट है उससे बाहर उनको निकाल दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल कि जिनके ऊपर टेररिज्म का शक है या फिर जिन्होंने टेररिज्म को सपोर्ट किया है, उन जो उससे जुड़े हुए जो व्यक्ति हैं उनकी संपत्ति को जब्त करना। अब यहां पर FATF जो है वो प्रगति से अगर संतुष्ट होता है कि भाई तुमने वहां पर काम किया, किसी देश ने अगर वहां पर काम किया तो डेफिनेटली उसको देश, उस देश को उस लिस्ट से हटा दिया जाता है। और FATF ने अभी हाल ही में जैसे जिम्बाब्वे या उससे पहले मैं बात करूं बोत्सवाना या उससे पहले अगर बात करें मॉरिशस को इस ग्रे लिस्ट से हटा दिया था। जिम्बाब्वे ने क्या किया था, अपने यहाँ पर AML और CFT इस प्रक्रिया को और ज्यादा इफेक्टिव बनाया था। अभी आप लोगों को इसकी फुल फॉर्म भी पता चल जाएगी। और यहाँ पर October 2019 में जो FATF के द्वारा कुछ पॉइंट्स यहाँ पर मतलब कि इनको डिस्कस किए गए थे, बताए गए थे, सजेस्ट किए गए थे, उन्होंने उन पॉइंट्स को, उन कमियों को दूर करने के लिए वहां पर योजनाएं चलाई, उन पर पूरी इफेक्टिव तौर पर इन्होंने काम किया और जिस करके यहाँ पर जिम्बाब्वे को ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल दिया गया। अब ए एम, ए एम एल और सी एफ टी का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, यानी कि इसको कहेंगे combating the financial of terrorism, इसका मुकाबला करना। तो ये हो गया हमारे सामने ए एम एल और सी एफ टी। Pakistan के मामले में बात करें तो 2008 में इसे इस लिस्ट में शामिल किया गया था, फिर थोड़े दिन बाद फिर इसको बाहर कर दिया गया था, फिर वापस 2012 में इसको शामिल किया गया, 2012 से 2015 तक ये रहा, फिर ये बाहर रहा, 2018 में लगातार ये इसी लिस्ट में बना हुआ है। और FATF ने 2018 में, जून 2018 में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने के बाद इसको तेईस, सत्ताईस पॉइंट, ट्वेंटी सेवन पॉइंट कहा था कि आप इन 27 के ऊपर आप काम करिए, अगर हमें लगेगा कि आपने सचमुच में काम किया और आपने बहुत अच्छे से इफेक्टिव तौर पर काम किया तो डेफिनेटली आपको बाहर निकाल दिया जाएगा। लेकिन FATF के इन द्वारा दिए गए जो ये 27 पॉइंट्स हैं, पाकिस्तान इनके ऊपर काम नहीं कर पाया और इसको जो FATF की ग्रे लिस्ट में इसको रखा गया। 2019 में FATF के क्षेत्रीय साझेदार एशिया पैसिफिक ग्रुप द्वारा एक समानांतर कार्यकारी योजना भी इसको सौंपी दी जाती, सौंपी गई थी कि आपको इसके ऊपर भी काम करना है। ग्रे लिस्ट का किसी देश पर क्या प्रभाव पड़ता है? अब ग्रे लिस्ट का किसी देश पर प्रभाव इतना ज्यादा होता है कि वो देश गरीबी के हालात में हो जाता है, जैसे पाकिस्तान के हो गए हैं। यदि कोई देश ग्रे लिस्ट में है, यह वैश्विक वित्तीय और बैंकिंग प्रणाली को उस देश के साथ लेन देन के बढ़ते जोखिम का संकेत देता है। इसका सिंपल सा मतलब है कि कोई देश किसी देश के अंदर अगर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वहां पर पैसे लेकर आ रहा है, वहां पे ट्रांजैक्शन हो रही है, अगर वो FATF की ग्रे लिस्ट में है तो जो देश ये काम कर रहा है उसके साथ इन्वेस्टमेंट तो अपने रिस्क पे काम कर रहा है कि भाई तुम्हारा पैसा कभी भी यहाँ से जा सकता है, तो आपको सोच समझ के काम करना है। तो डेफिनेटली वहां पर इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, ट्रांजैक्शन वहां पर नहीं होगी, जिससे वो देश और पीछे हो जाएगा। कोई देश वहां पर इन्वेस्टमेंट करने नहीं आएगा क्योंकि वहां पर उसको टेरर फंडिंग के तौर पे कहा गया कि वहां पर आतंकवाद को बढ़ावा दिया जाता है, तो कोई कंपनी वहां पर क्यों जाएगी। अब आपको कहा जाए कि किसी जगह पे जाके आपको अपनी एक शॉप ओपन करनी है और यहाँ पर हर, यहाँ पर ये जो एरिया है यहाँ पर तो भैया हर दिन दंगे होते रहते हैं, तो आप क्यों जाएंगे यहाँ पर अपना रुपया लगाने? आप डेफिनेटली अगर आप 5 लाख रुपए भी अगर किसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप सोचिए आप वहां पर उस जगह पे अपनी दुकान ओपन ही क्यों करेंगे कि भैया मैं क्यों करूं यहाँ पर अपनी दुकान, क्योंकि यहाँ पर तो रो, रोज जो है वो दंगे भड़क रहे हैं। और आपको ये रिपोर्ट कहाँ से मिल रही है? आपको एक रिपोर्ट मिल रही है किसी आ, सरकारी एजेंसी से या फिर कहीं एक एनजीओ के द्वारा, कोई भी ऐसी संस्था है जिसको हर कोई मानता है, तो वहां पर जो है वो आपको वो इन्फॉर्मेशन सारी प्रोवाइड कर रहा है और आपने उस इंफॉर्मेशन को मानते हुए इस जगह पर अपनी दुकान नहीं खोली। अब यहाँ पर कोई भी दुकान ओपन नहीं होगी तो सोचिए यहाँ पर क्या हालात होंगे, यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ यहाँ पर सिर्फ चोरी डकैती लूटमारी यही सब चीजें चलेंगी, गरीबी होगा। ये आप एक देश के ऊपर लगा लीजिए। तो यहाँ पर अगर FATF की ग्रे लिस्ट में अगर कोई देश शामिल है तो डेफिनेटली उसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है, वहां पर इन्वेस्टमेंट आनी हो जाती है बंद, जिससे वो देश और पीछे होता चला जाता है, जैसे पाकिस्तान के बुरे हाल हो पड़े हैं। अब इसके अलावा अगर हम बात करें आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक जैसे जो प्रमुख जो वित्तीय संस्थान है जो फाइनेंशियल सपोर्ट करती हैं, वो एक तरीके से FATF को एफिलिएट के तौर पे यूज करती हैं, ऑब्जर्वर के तौर पे यूज करते हैं कि भैया FATF ने किस देश को अपने यहाँ पर ग्रे लिस्ट में डाल रखा है, तो वो जांचती हैं कि भैया ग्रे लिस्ट में इसमें क्यों डाला गया है, क्या क्या चीजें इनको सामना करना पड़ेगा अगर ये पैसा देंगे। उदाहरण के तौर पर अगर मैं बात करूं 2019 का है, 6 बिलियन अमेरिकी डॉलर आईएमएफ के द्वारा एक ऋण अनुबंध किया गया जिसने पाकिस्तान को FATF की कार्रवाई का पालन करने की आवश्यकता पर बल दिया था। यानी FATF ने रिकमेंडेशन दी थी और FATF की रिकमेंडेशन के बाद ही 6 बिलियन अमेरिकी डॉलर जो है इसका ऋण जो है वो पाकिस्तान को दिया गया था। और पाकिस्तान की आज की अगर हम बात करें अर्थव्यवस्था बहुत खराब, खराब तो क्या कहेंगे, अब ये लुट चुके हैं, अब ये नहीं कहेंगे कि लुटने की कगार पर, ये बिल्कुल लुट चुके हैं।
सऊदी अरब हो गया, चीन हो गया, इनसे लोन लेने के बावजूद भी, इनसे पैसा लेने के बावजूद भी इनकी जो हालत है वो सुधरने का नाम ही नहीं ले रही है। और यहाँ पर विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब कि ख़त्म हो ही चुके हैं, इससे ये जूझ रहे हैं। खैर, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये FATF की ग्रे लिस्ट समझ में आ गई होगी और इससे किसी देश पे क्या प्रभाव पड़ता है और इसकी स्थापना कब हुई थी, इन तमाम बातों को हमने इस वीडियो में बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर से आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का आप डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा तो वहां पर जाकर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो बेशक वीडियो को शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ चैनल को भी शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching.